मैं बहुत अच्छे से अवगत हूँ आप लोगों की समस्याओं से इतना जरूर देख लीजेगा कि मेरे मार्ग दर्शक तो दंकल साहब हैं मेरी बड़ी बहन विशाका सेलानी हैं जो इंडियेमसी में हैं मेरे बड़े भाई हैं सुनील यादर जी जो बहुत कर्मत और जुझारू हैं और कितने जादा डटे रहते हैं अधिकारों के लिए और मा जहां तक व्यापारियों की बात है मेरा मार्ग दर्शन करने के लिए रविंद्र गुपता और सतीश गर्जी मेरे बड़े भाई हैं और बहन आपकी जिसको यदि आपने जिता कर भेजा तो वो सांसत के रूप में वकील है यानि डिपार्टमेंट्स और काफी लोग जो आपको तंग करते हैं उनसे उलजना जूजना उनकी नाक में तंग करना मुझे बहुत अच्छे से आता है आपकी जितनी भी मार्केट रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं चार जून को सेवा का मौका देजिए पांच जून से साथ बैठके डिस्कस करते हैं मैं वादा करती हूँ कि जब भी आवाज संसद में गूंजेगी तो यह आवाज अकेली बांसुरी स्वराज की आवाज नहीं होगी यह यहां बैठे मोधी के परिवार के एक एक परजन की आवाज होगी और हाँ श्रीमती सुष्मा स्वराज के संसकारों का सारहू में आजमा कर देख रीजेगा निराश नहीं होने दोगी यहां आए हैं क्योंकि यह मेरी मार्केट है मैं दरसल हम लोग बहुत समय आप देखेंगे लोधी इस्टेट लोधी रोड या फिर हम लोग सब्दर जंग लेन वगेरा में रहे हैं बच्पन यहां पीता तो यहां तो खान मार्केट लेकिन जब सही चीज लेनी थी तो आप हमेशा खना मार्केट यह में आपको बताओ मेरे घर में और ऑफिस में जितने टेलिविशन जितने फ्रिज बगेरा हैं वो सारे के सारे यहां से खरीदी गए हैं तो महर्जन मार्केट लेकिन और महर्जन मार्केट की अर्चीज से हमेशा मा के लिए मदर्स दे पर या उनके जनम दिन पर ग्रीटिंग कार्ड यहीं जिखनी इससे पहले कि मैं निवेदन करूं आपकी वोट का मुझे लगता है कि मैं गुल्दस्ता लाई हूँ वचनों का जो मुझे आपके चरणों में अर्पित जरूर करना चाहिए क्योंकि छोटे जब कुछ मांगने आते हैं बढ़ों से तो पहले कुछ रखते हैं समक्ष और उसके बाद छोली भेला कर आशरवाद मांगते तो सबसे पहला वचन में आपसे करते हैं यदि जिता कर भेजते हैं तो आपकी सांसत के रूप में आपके लिए उपलब्द रहकर आपके बीच में मौजूद रहकर आपकी सुख़दुक की साथिन बनकर आपकी सभी समस्याओं के निवारण, निदान और समाधान के लिए कूरी कोशिश करूँगी अथक प्रयास करूँगी और जैसे मोधी जी की गैरंटी है बासुरी की भी गैरंटी है ये वचन बिना कोलैटरिल के नहीं है व्यापारी कौम से बात करें